अस्सलाम वालेकुम। हम स्टार्ट करने जा रहे हैं Exercise 2.8 का क्वेश्चन नंबर 2, जो कि क्या है, क्या लिखा है, if x equal है 2 minus under root 3, find the values of x plus 1 upon x and x square plus 1 upon x square. यहाँ पे हमें करना क्या है, यहाँ पे हमें x की वैल्यू जो है वो गिवन है, हमें x plus 1 upon x की वैल्यू फाइंड करनी है और x square plus 1 upon x की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। तो अब आप देखें यहाँ पे हमें x की वैल्यू तो गिवन है अब, और हमें फाइंड करना है x plus 1 upon x। तो x हमें गिवन है लेकिन हमें 1 अपॉन x तो नहीं मालूम, तो हम क्या कर लेंगे, पहले 1 अपॉन x find कर लेंगे। अब क्या करेंगे, 1 अपॉन x है ना, तो उसके लिए हम ये कर सकते हैं, अगर x equal है हमारा इसके तो 1 अपॉन x किसके इक्वल होगा, तो 1 अपॉन x होगा, ठीक है, 1 है ना ऊपर, 1 की जगह पर 1 आ जाएगा अपॉन, और x की जगह पे x की वैल्यू आ जाएगी जो कि हमें गिवन थी, जो कि क्या थी, वो थी 2 माइनस अंडर रूट 3। सही। अब हम क्या करेंगे, देखिए अभी डिवाइड में आ गया है रूट की वैल्यू, तो हम क्या करेंगे, इसको Rationalization जो हमने किया था क्वेश्चन नंबर 1 में, हम वही काम यहाँ पे करेंगे। तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, ये मैंने लिखा 1 अपॉन एक्स, तो ये क्या होगा, ये लिखा 1 2 माइनस अंडर रूट 3। तो मैं क्या करूँगी, इसके डिनोमिनेटर के conjugate से ही मल्टीप्लाई भी करवाऊँगी और डिवाइड भी करवाऊँगी। तो क्या होगा, ये माइनस की वैल्यू थी तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, conjugate मतलब इसका plus की वैल्यू। तो इससे हमने क्या कर दिया, मल्टीप्लाई भी करवा दिया और इसी से हमने डिवाइड भी करवा दिया। और यहाँ पे हमने क्या किया है, यहाँ पे हमने Rationalization की है, ठीक है। यहाँ पे मैंने लिख भी दिया कि हमने यहाँ पे क्या किया, यहाँ पे हमने Rationalization की है। अब क्या होगा, ये 1 अपॉन एक्स ही है ना, तो ये हो क्या रहा है, ये 1 जो है इस 2 प्लस अंडर रूट 3 से मल्टीप्लाई हो रहा है, तो हम क्या करेंगे, इस 1 को 2 प्लस अंडर रूट 3 से मल्टीप्लाई कर देंगे। तो जब मैं इसको इससे मल्टीप्लाई करूँगी तो आंसर क्या आएगा, यही आएगा 2 प्लस अंडर रूट 3, ठीक है, अपॉन, और ये क्या है, ये नीचे दोनों ब्रैकेट आपस में मल्टीप्लाई हो रहे हैं, 2 माइनस अंडर रूट 3 भी और 2 प्लस अंडर रूट 3। तो क्या होगा, यहाँ पे हम वही फार्मूला अप्लाई कर देंगे। कौन सा formula, we know that a square minus b square equal है a plus b a minus b। हम ये वही काम कर रहे हैं जो हमने क्वेश्चन नंबर 1 में किया था 2.8 में ही, ठीक है। तो अभी क्या हो जाएगा, 1 अपॉन एक्स इक्वल, ऊपर तो यही आ जाएगा 2 प्लस अंडर रूट 3, अपॉन में क्या आएगा, ए यहाँ पे 2 है और बी क्या है अंडर रूट 3, तो ए की जगह पे क्या आ जाएगा, ए का स्क्वायर है ना, तो मतलब ये हो जाएगा 2 का स्क्वायर, फिर माइनस बी के स्क्वायर में क्या आ जाएगा, अंडर रूट 3 का स्क्वायर। तो अब ये क्या हुआ, 2 प्लस अंडर रूट 3 तो ऊपर ऐसे ही आया, 2 का स्क्वायर क्या होता है 4, और ये रूट से ये अंडर रूट क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा, तो सिंपल क्या बचेगा, 3 बचेगा। 4 माइनस 3 इक्वल होता है 1 के, और 1 हम लिखते नहीं हैं, तो इसका मतलब ये हुआ कि 1 अपॉन एक्स इक्वल हो गया 2 प्लस अंडर रूट 3 के। अब देखिए हमने करना क्या था कि हमें x की वैल्यू गिवन थी और हमें x plus 1 upon x की वैल्यू फाइंड करनी थी। देखिए हमने यहाँ पे क्या कर लिया, यहाँ पे 1 अपॉन एक्स भी हमने फाइंड कर लिया। X हमें गिवन था, 1 अपॉन एक्स हमने फाइंड कर लिया। अब हम क्या फाइंड करेंगे, अब हम फाइंड करेंगे x plus 1 upon x। तो यहाँ पे मैं एक हेडिंग डाल दूँगी किस चीज़ की, 4 x plus 1 upon x। ठीक है, अब हमें ये फाइंड करना है। अब हो क्या रहा है यहाँ पे, x तो हमें गिवन था, तो मैं यहाँ लिखूँगी x plus 1 upon x। X हमें गिवन था ना, हम उसकी वैल्यू यहाँ पे पुट कर देंगे। हमें क्या गिवन था, हमें x given था 2 माइनस का अंडर रूट 3, तो ये 2 माइनस का अंडर रूट 3 जो है मैं इस x की जगह पे लिख दूँगी 2 माइनस अंडर रूट 3। फिर क्या साइन है, plus का साइन है ना, x की वैल्यू मैंने रख दी। अब क्या है, plus का साइन है, plus का साइन लिखा, और 1 अपॉन एक्स की जगह पे जो अभी हमने किया है रेशनलाइज हम वो लिखेंगे, जो कि क्या है 2 प्लस का अंडर रूट 3। अब आप देखें ये जो वैल्यू है ये मैंने x की वैल्यू रखी है, फिर ये plus है और ये 1 अपॉन एक्स रखा है, ये हम क्योंकि हमें यही फाइंड करना है x plus 1 upon x, तो मैंने इसकी वैल्यू पुट कर दी है। अब क्या करेंगे, जो सिंप्लीफिकेशन होगी या जो कैंसिल आउट हो रहा होगा हम उसे कर देंगे। तो ये अंडर रूट 3 माइनस का है, ये अंडर रूट 3 प्लस का है, वैल्यू सेम साइन चेंज, तो ये क्या हो जाएगा, ये कैंसिल आउट हो जाएगा। ठीक है, ये कैंसिल आउट हो गया, तो रिमेनिंग क्या बचा, x plus 1 upon x इसके इक्वल है 2 प्लस 2 कितना होता है 4। तो हमारे पास x plus 1 upon x equal आ गया 4 के। सही, हमने क्या किया, जस्ट हमने x की वैल्यू गिवन थी हमें, हमने 1 अपॉन एक्स फाइंड कर लिया क्योंकि हमें x plus 1 upon x चाहिए था, तो उसके लिए हमने x को रेशनलाइज कर दिया। रेशनलाइज करने के बाद हमने वैल्यू पुट कर दी। सही, अब हम क्या करेंगे, इसी तरीके से हमें फाइंड करना है x square plus 1 upon x square. तो इसको फाइंड करने के लिए क्या करूँगी, मैं ये करूँगी कि जो हमारे पास अभी x plus 1 upon x आया है ना, इसी में मैं कर दूँगी स्क्वायरिंग, क्योंकि हमें स्क्वायर फाइंड करना है x square plus 1 upon x square, तो इसमें मैं कर दूँगी स्क्वायरिंग। तो ये क्या हो जाएगा, यहाँ पे मैं लिख दूँगी स्क्वायरिंग ऑन बोथ साइड। तो यहाँ पे मैं ये लिख दूँगी कि स्क्वायरिंग ऑन बोथ साइड। ठीक है, अब मैं यहाँ पे स्क्वायरिंग ऑन बोथ साइड कर दूँगी, तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा x plus 1 upon x पे होल, इस पे भी स्क्वायर आ जाएगा और 4 पे भी स्क्वायर आ जाएगा। ये माइनस नहीं है, मुझसे गलती से साइन लग गया, ये plus ही है। ठीक है, तो ये x plus 1 upon x का स्क्वायर और ये हो जाएगा 4 का होल स्क्वायर। अब देखिए यहाँ पे x plus 1 upon x का होल स्क्वायर है, तो ये क्या हुआ, यहाँ पे डायरेक्ट हम स्क्वायर तो नहीं दे सकते, यहाँ पे फॉर्मूला अप्लाई होगा। कौन सा फॉर्मूला, a plus B का होल स्क्वायर का फॉर्मूला। और a plus B का होल स्क्वायर का फॉर्मूला क्या होता है वो हम यहाँ पे लिख लेते हैं।
तो ये मैं यहाँ पे a plus B का होल स्क्वायर का फॉर्मूला लिख देती हूँ। We know that a plus b का होल स्क्वायर इक्वल होता है a square plus b square plus 2ab। ठीक है, ये फॉर्मूला हो गया। अब मैं क्या करूँगी, इसको फॉर्मूले को एक्सपेंड कर दूँगी। वहाँ पे क्या लिखा है, यहाँ ये लिखा था ना, यहाँ पे x plus 1 upon x का होल स्क्वायर, तो ये हमारा a है, ये b है। जहाँ जहाँ a होगा वहाँ वहाँ मैं x रख दूँगी, जहाँ जहाँ b होगा वहाँ वहाँ मैं 1 अपॉन x रख दूँगी। ठीक है, तो इसकी जगह मैं फॉर्मूला एक्सपेंड कर दूँगी और 4 का स्क्वायर तो 16 होता है, उसको मैं डायरेक्ट रख दूँगी। तो अब ये क्या हो जाएगा, a का स्क्वायर है ना, तो मतलब अच्छा ये हम किसके लिए फाइंड कर रहे हैं, ये हम इसका फाइंड कर रहे हैं 4 x plus 1 upon का एक्स स्क्वायर। सही, तो अब मैं यहाँ पे कर दूँगी x का स्क्वायर plus b की जगह क्या आ जाएगा, 1 upon x square plus 2, a की जगह x, b की जगह 1 अपॉन एक्स। सही, इक्वल है 4 था ना, तो यहाँ पे आ जाएगा 16। और आप ये देख सकते हैं यहाँ पे क्या हो रहा है, ये x और ये x cancel out हो रहा है, तो हमने इसे कैंसिल आउट कर दिया और रिमेनिंग यहाँ पे क्या बचा, यहाँ पे बचा x square plus 1 upon x square plus 2 equal 16। हमें x plus 1 upon x square find करना है, 2 यहाँ इसके साथ plus हो रहा है, वहाँ जाके क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा। तो ये हो जाएगा x plus 1 upon x square equal 16 minus 2, तो x plus 1 upon x square equal हो जाएगा 14 के। ये है हमारा आंसर। किसका आंसर, क्वेश्चन नंबर 1 का। अब हम चलते हैं अपने क्वेश्चन नंबर 2 की तरफ। सॉरी, क्वेश्चन नंबर 2 हम कर चुके हैं, अब हम करने जा रहे हैं क्वेश्चन नंबर 3। तो क्वेश्चन नंबर 3 में हमें क्या गिवन है, ये गिवन है if p equal है 3 plus 2 under root 3, find p plus 1 upon p and p square plus 1 upon p square. ये भी बिल्कुल क्वेश्चन नंबर 2 की तरह ही होगा। यहाँ पे हमें p given है और हमें p plus 1 upon p find करना है और p square plus 1 upon p square find करना है। तो अब हमें p तो पता है लेकिन हमें 1 अपॉन p नहीं पता, तो हम 1 अपॉन p के लिए क्या करेंगे, अब हम 1 अपॉन p के लिए वही काम करेंगे। क्या कि हमें पता है अगर p इसके इक्वल है तो इसका मतलब ये हुआ कि 1 अपॉन p किसके इक्वल होगा, 1 अपॉन p, 1 की जगह 1 आया और p की जगह p की वैल्यू आ जाएगी 3 plus 2 under root 3, sorry 2। सही, p की जगह p, तो ये हो जाएगा 1 अपॉन p। अब क्योंकि ये नीचे डिवाइड में इसके जो है अंडर रूट में वैल्यू लिखी हुई है, तो हम इसको क्या करेंगे, हम इसको रेशनलाइज करेंगे। मतलब ये कि जो डिनोमिनेटर में जो भी कुछ है उसको conjugate, उसी के conjugate से हम उसको मल्टीप्लाई भी करेंगे और फिर डिवाइड भी करेंगे। तो आइए करते हैं। तो ये हो जाएगा 1 अपॉन पी, यहाँ पे आएगा 1 3 प्लस 2 अंडर रूट 2। ठीक है, इसको मैं क्या करूँगी, मल्टीप्लाई करूँगी इसी के conjugate से, मतलब 3 माइनस 2 अंडर रूट 2 upon 3 minus 2 under root 2। Conjugate लेना बहुत सिंपल है कि ये plus का साइन होगा तो यहाँ माइनस का लगा देंगे और माइनस होगा तो plus. और यहाँ पे हमने क्या किया, रेशनलाइजिंग की है ना, तो यहाँ पे हम लिख देंगे Rationalization, सही। अब हम क्या करेंगे, देखें ये 1 जो है 3 माइनस 2 अंडर रूट 2 से मल्टीप्लाई हो रहा है, तो हम यहाँ इसको मल्टीप्लाई कर देंगे, तो ये हो गया 1 अपॉन पी और ऊपर आ जाएगा 3 माइनस 2 अंडर रूट 2 और डिवाइड में क्या हो रहा है, ये दोनों ब्रैकेट आपस में मल्टीप्लाई हो रहे हैं, तो मैं यहाँ लिख दूँगी 3 प्लस 2 अंडर रूट 2 और ये आ जाएगा 3 माइनस 2 अंडर रूट 2। अब यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे वही वाला फॉर्मूला अप्लाई हो जाएगा जो कि अभी हमने लगाया भी था पहले, जो कि क्या है, we know that a square minus b square equal होता है ए plus बी के और ए माइनस बी के। अभी ए जो पहली वाली वैल्यू होती है वो ए है और जो दूसरी वाली वैल्यू होती है वो बी, ये ए और ये बी, तो a plus b a minus b। तो ए plus बी और ए माइनस बी किसके इक्वल होगा, a plus b a minus b equal होगा a square minus b square के। तो इसकी जगह हम क्या कर देंगे, 1 अपॉन पी ऐसे ही आएगा, ऊपर की जो वैल्यू थी 3 माइनस 2 अंडर रूट 2 वो हमने ऐसे ही लिखी, अपॉन ए का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर ना, तो ए का स्क्वायर है 3, तो 3 का स्क्वायर माइनस बी क्या है 2 अंडर रूट 2 का स्क्वायर, तो ये हो जाएगा ए का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर। अब देखें यहाँ पे क्या हो रहा है कि इसको मैं ऐसे ही लिखूंगी 1 upon p equal 3 minus 2 under root 2 ऐसे ही लिखा, अपॉन 3 का स्क्वायर क्या होता है 9 होता है, यहाँ पे 9 आ जाएगा माइनस। अभी देखें ये जो 2 जो स्क्वायर है ये अंडर रूट 2 पे भी और इस 2 पे भी, तो 2 पे जब वो आएगा तो वो 4 हो जाएगा और ये रूट से जो है स्क्वायर कैंसिल आउट हो जाएगा, तो यहाँ पे सिंपल 2 रह जाएगा। तो ये 4 हो गया, ये 2, तो 4 2 क्या हो जाता है 8 हो जाता है, तो मैं यहाँ डायरेक्ट लिख देती हूँ 8। तो जब हम 9 में से 8 को माइनस करेंगे तो 1 अपॉन पी क्या आ जाएगा, 1 अपॉन पी आ जाएगा 3 माइनस 2 अंडर रूट 2। ये हमने क्या फाइंड कर लिया है, ये हमने ले लिया है 1 अपॉन पी हमने जो है इसमें से कर लिया है, ठीक है। तब हमारे पास p की वैल्यू भी गिवन है, हमारे पास 1 अपॉन पी की वैल्यू भी गिवन है, हम बहुत आसानी से जो है p plus 1 upon p find कर सकते हैं। तो हम क्या करेंगे, अब हम p plus 1 upon p find कर लेते हैं। तो हम यहाँ पे p plus 1 upon p हमें फाइंड करना है, तो p की जगह मैं अभी यहाँ क्या लिख रही हूँ, p plus 1 upon p हम फाइंड कर रहे हैं। तो p की जगह p की वैल्यू आ जाएगी जो कि हमें जो गिवन थी, क्या गिवन थी, वो गिवन थी 3 प्लस 2 अंडर रूट 2, ठीक है। फिर plus का साइन है, फिर मैंने plus का साइन लगाया और 1 अपॉन पी की जगह जो अभी हमने 1 अपॉन पी की वैल्यू फाइंड किया हम वो लिख देंगे। तो 1 अपॉन पी अभी हमने फाइंड किया है, क्या किया है 3 माइनस 2 अंडर रूट 2, सही। तो ये मेरे पास क्या गई है, ये मेरे पास p की वैल्यू है, ये plus है और ये क्या है, ये 1 अपॉन पी की वैल्यू है, क्योंकि हम p plus 1 upon p find कर रहे हैं। तो अब यहाँ पे क्या होगा, अब जो सेम वैल्यू होंगी उसे हम क्या करेंगे, हम उसे कैंसिल आउट कर देंगे, मतलब साइन चेंज और सेम वैल्यू। तो 2 प्लस अंडर रूट 2 है, ये 2 माइनस का 2 अंडर रूट 2 है, तो क्या होगा, ये प्लस का 2 अंडर रूट 2 है, ये माइनस का अंडर रूट 2 कैंसिल आउट हो जाएगा। तो रिमेनिंग क्या बचा हमारे पास, बचा p plus 1 upon p equal किसके है, 3 प्लस 3 कितना होता है, 6। तो p plus 1 upon p की वैल्यू क्या आ गई है, 6 आ गई है। अब हमें क्या फाइंड करना था, अब हमें फाइंड करना है 4 p square plus 1 upon p square. अब हमें यही फाइंड करना है। तो p square plus 1 upon p square के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, हमें इस पर स्क्वायर करना पड़ेगा, किस पे, p plus 1 upon p पे। तो हम यही काम कर लेते हैं। तो हम ये करेंगे कि हमें पता है p plus 1 upon p जो है इक्वल है 6 के, और हमें तो इसका स्क्वायर फाइंड करना है ना, तो मैं क्या करूँगी, स्क्वायरिंग ऑन बोथ साइड। तो यहाँ पे हम काम कर देंगे स्क्वायरिंग ऑन बोथ साइड्स, ठीक है। बोथ साइड्स पे हम क्या करेंगे, स्क्वायर कर देंगे। तो यहाँ पे भी क्या हो जाएगा, p plus 1 upon p का स्क्वायर, और यहाँ पे क्या हो जाएगा, 6 पे स्क्वायर। तो 1 ए ये जो है p plus 1 upon p, तो इसका मतलब ये हुआ कि यहाँ पर तो हम फॉर्मूला अप्लाई करेंगे, कौन सा वाला, a plus B के होल स्क्वायर वाला। यहाँ पे हो जाएगा a plus B का होल स्क्वायर, सही है, वो इक्वल होता है a square plus b square plus का 2ab। अब आप यहाँ पर देखें जो ये p है वो, ये a जो है p है और जो b है वो क्या है, वो 1 अपॉन p है। तो ये कंडीशन बनी हुई है a plus B का होल स्क्वायर, मतलब p plus 1 upon p का होल स्क्वायर। तो हम क्या कर देंगे, इसकी जगह ये फॉर्मूला एक्सपेंड कर देंगे। तो जहाँ जहाँ a है वहाँ वहाँ मैं p रख दूँगी, जहाँ जहाँ b है वहाँ वहाँ मैं 1 अपॉन p रख दूँगी। तो a का स्क्वायर है ना, अब देखें हम ये वाला साइड एक्सपेंड करेंगे इसको, ठीक है। तो a का जगह क्या आ जाएगा, p, p का स्क्वायर, b की जगह 1 अपॉन p का स्क्वायर प्लस 2, a की जगह p और b की जगह 1 अपॉन p, सही। इस पूरे की जगह मैंने ये फॉर्मूला एक्सपेंड कर दिया। इक्वल 6 का स्क्वायर क्या होता है, 36, 6 6 36 होता है। अब आप ये देख सकते हैं कि यहाँ पे क्या हो रहा है, ये p से ये p cancel out हो रहा है, ठीक है। तो जो रिमेनिंग वैल्यूज़ जो है वो मैं लिख देती हूँ। तो यहाँ पे क्या बचा, यहाँ बचा p square, यहाँ बचा 1 अपॉन p square plus का 2 इक्वल टू 36। तो ये प्लस का 2 वहाँ पे आके क्या हो जाएगा, माइनस का 2 हो जाएगा, क्योंकि हमें सिर्फ 1 अपॉन पी स्क्वायर ही फाइंड करना था, p plus 1 upon p square find करना था ना। तो ये हो जाएगा यहाँ पे आके माइनस का 2। तो अब हम क्या करेंगे, इस 36 में से 2 को जब माइनस करेंगे तो आंसर क्या आएगा, 34। और हमारे पास क्या आ गया है, हमारे पास p square plus 1 upon p square का भी आंसर आ गया है। बिल्कुल इसी टेक्निक से, इसी मेथड से जो है हम 2.8 के बाकी क्वेश्चंस भी सॉल्व करेंगे। तो अब हम चलते हैं अपने क्वेश्चन नंबर 4 की तरफ।
ओके, तो क्वेश्चन नंबर 4 क्या है कि if q equal है under root 2 plus under root 3, find the q minus 1 upon q and q square plus 1 upon q square. हमें q की वैल्यू गिवन है और हमें क्या फाइंड करना है, हमें q minus 1 upon q find करना है और q square plus 1 upon q square find करना है। Q given है, q given है, 1 अपॉन q नहीं है, तो हम पहले क्या कर लेंगे, हम पहले 1 अपॉन q find कर लेते हैं। तो अब हम क्या करेंगे, 1 अपॉन q equal होगा 1 की जगह पर 1 आ जाएगा अपॉन, और q की जगह q की वैल्यू आ जाएगी। q की वैल्यू क्या है, वो है under root 2 plus under root 3। ठीक है, अब क्योंकि ये डिवाइड में अंडर रूट आ चुका है तो हमें इसे क्या करना पड़ेगा, हमें इसे Rationalization इसके साथ करनी पड़ेगी। मतलब ये क्या होगा कि इसके जो डिनोमिनेटर के conjugate है उसी से मल्टीप्लाई और उसी से हमें डिवाइड भी करना पड़ेगा। conjugate जिस तरीके से हमने किया है हम वैसे ही करते हैं। तो ये हो जाएगा 1 अपॉन क्यू इक्वल 1 अपॉन ये अंडर रूट 2 है ना, under root 2 plus under root 3। तो conjugate के लिए क्या करेंगे, हम इसको मल्टीप्लाई करवा देंगे इसके डिनोमिनेटर से, मतलब उसके conjugate से ना, तो उसमें सिंपल बस साइन चेंज हो जाएगा इसका। तो अभी क्या हो रहा है, ये 1 ऊपर वाले नंबर से मल्टीप्लाई हो रहा है, तो जब ये 1 इससे मल्टीप्लाई होगा तो आंसर क्या आएगा, वही आएगा under root 2 minus under root 3, सही, अपॉन, और इसको मैंने रख दिया ब्रैकेट में under root 2 plus under root 3, और ये क्या है under root 2 minus under root 3। तो यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे वही हो रहा है जो अभी हुआ था, ये यहाँ पे फॉर्मूला अप्लाई हो रहा है a square minus b square का, क्योंकि ये हमारा ए है, ये बी है, ये ए है, ये बी है, a plus b a minus b, और हमें पता है कि a square minus b square equal होता है a plus b a minus b के। तो ये ए है, ये बी, ये ए, ये बी, ठीक है, ये माइनस का सिंबल था और ये plus का सिंबल, तो a plus b a minus b, तो ये एक्सपेंड हुआ हुआ है ना, तो इसकी जगह हम क्या लिख देंगे, अब हम इसकी जगह ये लिख देंगे ए स्क्वायर माइनस का बी स्क्वायर। तो ये हो जाएगा 1 अपॉन क्यू इक्वल ऊपर जो था वो लिख दिया under root 2 minus under root 3 upon a का स्क्वायर है, ए क्या है हमारा अंडर रूट 2 है ना, तो ए का स्क्वायर मतलब अंडर रूट 2 का स्क्वायर माइनस बी क्या है, बी अंडर रूट 3 है, तो बी का मतलब ये है अंडर रूट 3, तो यहाँ पे आ जाएगा अंडर रूट 3 का स्क्वायर, सही। तो अब क्या हो रहा है, अब कर लेते हैं जो हो रहा है। ये हो जाएगा 1 अपॉन क्यू, ये हो गया under root 2 minus under root 3, इसके रूट से ये कैंसिल आउट हो जाएगा, रूट से ये स्क्वायर कैंसिल, ये इसके रूट से ये स्क्वायर कैंसिल, ठीक है। तो यहाँ पे क्या बचा, यहाँ पे सिंपल बचा 2 बचा, 2 माइनस 3 बचा, सही। तो ये हो जाएगा 1 अपॉन क्यू इक्वल Under root 2 minus under root 3 upon minus का 1। अब तो यहाँ माइनस का 1 है तो हम क्या करेंगे, इस माइनस को ऊपर शिफ्ट कर देंगे। जब मैं इस माइनस को ऊपर शिफ्ट करूँगी तो ये ऐसे हो जाएगा अंडर रूट 2 माइनस का अंडर रूट 3, सही, क्योंकि 1 तो हम नीचे लिखते नहीं है, तो मैंने माइनस के साइन को भी ऊपर शिफ्ट कर दिया। अभी माइनस का साइन जो है इन सब इस पूरे ब्रैकेट से जब मल्टीप्लाई होगा तो यहाँ पे कोई साइन नहीं था तो मतलब plus है, तो ये माइनस प्लस माइनस हो जाएगा और ये माइनस इससे भी होगा तो माइनस माइनस प्लस। तो क्योंकि प्लस वाली वैल्यू ये वाली है ना, तो इसको मैं अरेंज करके मैं पहले लिख देती हूँ, सही। इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि अगर हम वैल्यूज़ को आगे पीछे लिख दें, लेकिन शर्त ये है कि उसके साइन सही लगे हुए होने चाहिए, ठीक है। तो ये हो जाएगा, चले मैं आपको करके दिखा देती हूँ हाथ के हाथ। ये माइनस प्लस माइनस का under root 2 minus minus plus का अंडर रूट 3। अभी माइनस का पहले आ रहा था तो मुझे देखने में भी अच्छा नहीं लग रहा, और तो मैं क्या करूँगी, मैं इसको आगे पीछे बस अरेंज करने जा रही हूँ और कुछ नहीं करूँगी। तो ये हो जाएगा 1 upon q equal under root 3 minus under root 2, सही। ये अभी हमने क्या फाइंड कर लिया, ये हमने फाइंड कर लिया है q plus sorry 1 upon q। Q हमें गिवन था, 1 अपॉन क्यू हमने फाइंड कर लिया है। अब हमें क्या फाइंड करना था, हमें फाइंड करना था q minus 1 upon q। तो हम ये फाइंड कर लेते हैं q minus 1 upon q। कि अब हमें क्या फाइंड करना है, हमें q minus 1 upon q find करना है। तो मैं क्या लिखूँगी, मैं यहाँ ये लिखूँगी q minus 1 upon q। Q की जगह मैं q की वैल्यू रख देती हूँ, जो कि क्या थी, जो कि थी under root 2 plus under root 3। Minus की जगह माइनस का साइन लगाया। अब मैं लिखूँगी 1 अपॉन क्यू की वैल्यू, जो कि अभी हमने फाइंड की थी। हमने क्या फाइंड की थी, हमने फाइंड की थी, अच्छा माइनस का साइन है तो मैं ब्रैकेट में करके लिख रही हूँ अंडर रूट 3 माइनस का अंडर रूट 2। जब भी कभी कोई वैल्यू माइनस हो रही हो और उसके बाद जो है 2-3 टर्म्स हो तो हमेशा ब्रैकेट बनाना चाहिए। उससे ये होता है कि हमें याद रहता है कि हमें उस माइनस के साइन को पूरे ब्रैकेट से मल्टीप्लाई करना है। अगर हम ऐसा नहीं करते तो आंसर पे गलत आ जाता है, ठीक है। तो ये हो जाएगा under root 2 plus under root 3। यहाँ कोई सिंबल नहीं है तो प्लस का सिंबल होगा, माइनस प्लस माइनस, ये हो जाएगा under root 3 minus minus plus और ये हो जाएगा अंडर रूट 2। जो वैल्यू सेम होती है और साइन चेंज होते हैं तो वो क्या हो जाएंगे, वो कैंसिल आउट हो जाएंगे। तो ये प्लस का अंडर रूट 3 और माइनस का अंडर रूट 3 क्या हो जाएगा, कैंसिल आउट हो जाएगा। रिमेनिंग क्या है, सिंपल यहाँ लिखा है अंडर रूट 2 और प्लस अंडर रूट 2। देखिए इसके साथ कोई कोफिशिएंट नहीं लगा यहाँ, तो मतलब 1 होगा, और इसके साथ भी कोई नहीं लगा तो यहाँ पे भी क्या होगा, 1 होगा। तो 1 under root 2 plus 1 under root 2, तो आंसर आएगा 2 अंडर रूट 2। तो ये हमारा किसका आंसर आ गया है, ये हमारा आंसर आ गया है q minus 1 upon q का, सही। अब हमें क्या फाइंड करना था, हमें फाइंड करना था q square minus 1 upon q square. तो मैं यहाँ पे लिख देती हूँ 4 q square plus 1 upon q square. तो मैं क्या करूँगी, q square plus 1 upon q square के लिए अभी जो हमने फाइंड किया है q minus 1 upon q, तो मैं करूँगी इसी पे स्क्वायर ऑन बोथ साइड, मतलब स्क्वायरिंग ऑन बोथ साइड्स। अच्छा, अब आप ये बोलें कि मतलब आपके माइंड में आ रहा होगा सवाल कि यहाँ पे तो plus का फाइंड करना है, ये तो उन्होंने माइनस का लगा दिया, क्योंकि plus है तो फिर हमें plus की वैल्यू फाइंड होनी चाहिए उसके लिए, फिर उसके बाद हम स्क्वायरिंग करें, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, ऐसा कुछ नहीं होता। क्यों नहीं होता? क्योंकि मैं आपको दोनों फॉर्मूले यहाँ पे लिख के दिखा रही हूँ। यहाँ पे क्या है, अगर मैं बात करूँ ए plus बी के होल स्क्वायर की, तो वो इक्वल होता है a square plus b square plus का 2ab, ठीक है। और अगर मैं बात करूँ ए माइनस बी के होल स्क्वायर की, तो उसका फॉर्मूला होता है a square plus b square minus के 2ab की। तो यहाँ जो साइन जो चेंज हुआ वो सिर्फ 2ab वाले टर्म के साथ चेंज हुआ। हमें जो फाइंड करना है वो q square plus 1 upon q square find करना है, तो मतलब a square plus b square, तो यहाँ पे तो स्क्वायर में वैल्यू आ जाएगी ना। तो अगर हमारे पास माइनस में भी वैल्यू गिवन हो और हमें उसका स्क्वायर में फाइंड करना हो तो हम उसी पे स्क्वायरिंग ऑन बोथ साइड कर देते हैं। तो जब मैं इस पर स्क्वायरिंग ऑन बोथ साइड करूँगी तो ये क्या हो जाएगा, ये होगा q minus 1 upon q का whole square equal 2 under root 2 का होल स्क्वायर। तो यहाँ पर तो फॉर्मूला अप्लाई हो जाएगा, कौन सा, माइनस वाला, ये वाला यहाँ पे फॉर्मूला अप्लाई हो जाएगा। ये a है, ये क्या है, b है, तो a minus B का होल स्क्वायर है ना, तो इसकी जगह मैं ये फॉर्मूला अप्लाई कर दूँगी, एक्सपेंड कर दूँगी ये वाला। तो इधर क्या हो जाएगा, a की जगह आ जाएगा q, मतलब q का स्क्वायर, b की जगह आ जाएगा 1 अपॉन q का स्क्वायर, फिर माइनस का 2, a की जगह q और b की जगह 1 अपॉन q, ठीक है। इस पूरे की जगह फॉर्मूला एक्सपेंड हो गया, फिर इक्वल का साइन था लगा दिया। अब क्योंकि ये जो 2 स्क्वायर है ये अंडर रूट पे भी है, इस पे भी है, तो मैं इसको अलग अलग करके दे देती हूँ ताकि आप लोग को कन्फ्यूजन ना हो। तो क्या होगा, इस स्क्वायर से ये अंडर रूट 2 कैंसिल हो जाएगा, इस क्यू से ये क्यू कैंसिल हो जाएगा, तो रिमेनिंग क्या बचा, रिमेनिंग हमारे पास बचा q square plus 1 upon q square minus का 2 इक्वल 2 का स्क्वायर क्या होता है 4, और ये सिंपल बचा 2। तो ये हो जाएगा q square plus 1 upon q square equal 4 2 का क्या होता है 8, माइनस का 2 यहाँ पे आके plus का 2, तो q square plus 1 upon q square 10 plus 2 कितना होता है 10। तो हमारे पास q square plus 1 upon q square का आंसर भी आ गया है। ठीक है, अगर आपको कुछ समझ में नहीं आया तो आप मुझसे कमेंट पे पूछ सकते हैं, और आपने अगर अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो काइंडली आप उसे सब्सक्राइब कर दीजिए। अब हम चलते हैं अपने क्वेश्चन नंबर 5 की तरफ।
ओके, तो क्वेश्चन नंबर 5 हमारे पास क्या है, if y equal है अंडर रूट 5 माइनस 2, हमें y की वैल्यू गिवन है, हमें क्या फाइंड करना है, हमें फाइंड करना है y plus 1 upon y, उसके बाद y minus 1 upon y and y square minus 1 upon y square। Y हमें गिवन है लेकिन 1 अपॉन y हमें नहीं गिवन, तो हम क्या करेंगे, पहले 1 अपॉन y find कर लेंगे जिसे हम अभी तक करते आए हैं। तो मैं क्या करूँगी, अगर मुझे y पता है तो इसका मतलब ये होगा कि 1 अपॉन y किसके इक्वल होगा, 1 अपॉन y equal होगा, 1 की जगह पर 1 आ जाएगा, ठीक है, y की जगह नीचे y की वैल्यू, ये हो जाएगा अंडर रूट 5 माइनस का 2। क्योंकि डिवाइड में अंडर रूट आ गया है तो हमें क्या करना पड़ेगा, हमें इसको उसी के conjugate के साथ मल्टीप्लाई और डिवाइड भी करना पड़ेगा। तो इसको मैंने यहाँ लिखा अंडर रूट 5 माइनस 2, मल्टीप्लाई करवा दूँगी अंडर रूट 5 प्लस के 2 से, और इसी से मैं डिवाइड भी करवा दूँगी अंडर रूट 5 प्लस के 2 से। और यहाँ पे हम क्या काम कर रहे हैं, यहाँ पे हम Rationalization हमने की है, तो हम यहाँ पे लिख देते हैं Rationalization. सही। अभी क्या हो रहा है, 1 जो है मल्टीप्लाई हो रहा है 5 प्लस अंडर रूट 2 से, तो हम इसको मल्टीप्लाई कर देते हैं। ये 1 अपॉन वाई सही है, जब इससे मल्टीप्लाई होगा तो ये हो जाएगा अंडर रूट 5 प्लस का 2 अपॉन, अब ये दोनों ब्रैकेट को इसको मैं ब्रैकेट में करके लिख देती हूँ 5 माइनस का 2, और ये हो जाएगा अंडर रूट 5 प्लस का 2। अब देखिए मैं यहाँ क्या कर दूँगी, यहाँ पे मैं फॉर्मूला अप्लाई कर दूँगी वही वाला a square minus b square वाला, जो कि क्या था, we know that a square minus b square equal है a plus b a minus b के। तो बस ये आगे पीछे है, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ये plus वाला पहले लिखा हुआ है बाद में लिखा हुआ है, माइनस वाला पहले लिखा हुआ है, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो हम इसको क्या करेंगे, यहाँ फॉर्मूला ये अप्लाई कर देंगे, तो ये हो जाएगा 1 upon y equal under root 5 plus 2 upon a की जगह क्या आ जाएगा, ए की जगह यहाँ पे आ जाएगा अंडर रूट 5 का स्क्वायर, तो ये हो जाएगा अंडर रूट 5 का स्क्वायर, फिर ये साइन माइनस का माइनस लगाया, बी की जगह आ जाएगा 2 का स्क्वायर, तो मैंने लगा दिया 2 का स्क्वायर। तो अब क्या होगा, ये हो गया 1 upon y equal under root 5 plus 2 upon, अभी क्या है अंडर रूट जो है इस स्क्वायर से कैंसिल आउट हो जाएगा, तो सिंपल हमारे पास क्या होता है, हमारे पास 5 बचा, तो ये हो जाएगा 5 माइनस 2 का स्क्वायर क्या होता है, 4 होता है, और 5 माइनस 4 इक्वल होता है 1 के, तो 1 अपॉन वाई इक्वल हो गया अंडर रूट 5 प्लस का 2। तो हमारे पास यहाँ पे क्या आ गया, हमारे पास यहाँ पे y plus 1 upon y हमने फाइंड कर लिया, y हमें गिवन है 1 अपॉन y हमने फाइंड कर लिया। अब हमें क्या फाइंड करना है, हमें फाइंड करना है y plus 1 upon y। तो यहाँ पे हम लिख देंगे 4 y plus 1 upon y, y plus 1 upon y find करना है ना, तो मैं यहाँ पे अब क्या करने जा रही हूँ, मैं यहाँ पे लिखूँगी y plus 1 upon y, y की जगह y की वैल्यू, y की वैल्यू क्या थी अंडर रूट 5 2, plus का साइन था plus लगाया, 1 अपॉन वाई की जगह 1 अपॉन वाई की वैल्यू पुट कर देंगे, 5 plus 2, value same sign change, और तो वैल्यू क्या होती है कैंसिल हो जाती है, वैल्यू सेम साइन चेंज तो ये कैंसिल आउट। ठीक है, तो हमारे पास y plus 1 upon y क्या आया, y plus 1 upon y आया है, ये अंडर रूट 5, ये 1 अंडर रूट 5 है और ये 1 अंडर रूट 5, दोनों plus हो रहे हैं, तो आंसर क्या आ जाएगा 2 अंडर रूट 5। ये हमने क्या कर लिया, y plus 1 upon y की वैल्यू फाइंड कर ली है। अब हमें क्या फाइंड करना है, y minus 1 upon y की वैल्यू फाइंड करनी है। तो हम क्या लिख देंगे, हम यहाँ पे लिख देंगे 4 y minus 1 upon y। तो मैं क्या करूँगी, y minus 1 upon y की जगह y की जगह y की वैल्यू रख देंगे। Y हमारा क्या था, y हमारा था अंडर रूट 5 माइनस 2, फिर माइनस की साइन है वो लगाया, फिर 1 अपॉन वाई की वैल्यू पुट करेंगे, लेकिन ब्रैकेट लगा के, क्योंकि जब भी माइनस का साइन आता है तो हम क्या करते हैं ब्रैकेट अप्लाई कर देते हैं। और 1 अपॉन वाई अभी हमने फाइंड किया है, क्या किया है हमने 1 upon y under root 5 plus 2, तो अंडर रूट 5 plus 2। ठीक है, अब क्या होगा, अब ये होगा कि अंडर रूट 5 हमने ऐसे लिखा, माइनस का 2, ये minus plus minus under root 5 minus plus minus का 2, वैल्यू सेम साइन चेंज होता है तो वैल्यू कैंसिल हो जाती है। तो ये अंडर रूट 5 plus था और ये अंडर रूट 5 माइनस का, ये कैंसिल आउट हुआ, ये माइनस का 2 माइनस का 2, आंसर क्या आएगा, माइनस माइनस plus, तो माइनस का 4। तो हमने y minus 1 upon y भी क्या कर लिया है, फाइंड कर लिया है। अब हमें क्या फाइंड करना था, इसके बाद हमें फाइंड करना था 4 y square minus 1 upon y square. देखिए अभी मैंने आपको बताया था कि y square plus 1 upon y square अगर हमें फाइंड करना होगा तो हम क्या कर देंगे, a plus B के होल स्क्वायर या a minus B के होल स्क्वायर का फॉर्मूला अप्लाई कर देते हैं। लेकिन हमारे पास कोई ये वाला फॉर्मूला कोई है जिसमें आ रहा हो a मतलब y का स्क्वायर माइनस 1 अपॉन वाई का स्क्वायर। जी हाँ, जो भी हम अभी तक यूज़ करते आ रहे थे ये वही फॉर्मूला ये है, a का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर। तो इसका मतलब ये होगा ना, तो इसको हम इस तरीके से लिख सकते हैं y square minus 1 upon y square equal होगा y plus 1 upon y और y minus 1 upon y। क्यों ये इसकी इक्वल होगा, क्योंकि इसलिए इक्वल होगा क्योंकि हमें पता है a square minus b square equal होता है a plus B और a minus B के। तो यहाँ पे जो a है वो y है, जो b है वो 1 अपॉन वाई, ये a plus B और ये हो जाएगा a minus B. देखिए ये पूरा इसको इक्वल है ना इसके, तो हमने यही फॉर्मूले से ही हमने ये वाला फॉर्मूला खोल दिया। तो अब ये देखें ये हो गया y square minus 1 upon y square, y plus 1 upon y अभी अभी हमने फाइंड किया था, जो कि क्या आंसर आया था, उसका आंसर आया था 2 अंडर रूट 5, 2 अंडर रूट 5।
y plus 1 upon y की जगह उसका आंसर लिखा और y minus 1 upon y की जगह उसका आंसर लिख दूँगी। कोई साइन नहीं है बीच में तो मल्टीप्लाई हो रहे होंगे, तो ये क्या होगा, ये जो नंबर है वो आपस में मल्टीप्लाई हो जाएंगे, मतलब कि ये 2 जो है इस 4 से मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो 2 4 ज़ा क्या होता है, 8 होता है, plus minus minus 4 2 ज़ा 8 अंडर रूट 5। तो y square minus 1 upon y square का आंसर क्या आ गया, माइनस 8 अंडर रूट 5। और यही हमारा क्या है, हमारे क्वेश्चन नंबर 5 का आंसर है। अगर आप इसके मज़ीद क्वेश्चंस चेक देखना चाहते हैं तो वो मैं अपनी सेकेंड वीडियो में इंशाल्लाह अपलोड करूँगी, तो आप उसको भी देखिएगा, ठीक है। अल्लाह हाफिज़।